नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रार्थना हो स्वीकार, मैं हूं आपके साथ रेखा। Uttarakhand की बर्फीली वादियों में महादेव अपने ज्योतिर्लिंग स्वरूप में विराजमान हैं। हम बात कर रहे हैं भगवान शिव के सबसे कल्याणकारी धाम केदारनाथ की। आज से केदारनाथ के कपाट खुल गए हैं और भगवान अपने भक्तों को दर्शन दे रहे हैं। बम बम भोले के जयघोष के साथ ही केदार घाटी शिवमय हो गई है। तो चलिए आपको भी कराते हैं बाबा केदार के दर्शन।
बाबा केदार दे रहे हैं भक्तों को दर्शन। खत्म हुआ भोले के भक्तों का इंतजार। भक्तों के लिए खुला बाबा केदारनाथ का द्वार। हिमालय के चोटियों पर छह महीने तक मौन धारण करने के बाद आज Kedarnath Dham मुखर हो उठा। सुबह सुबह पवित्र कपाट खोल दिए गए। मंत्रोच्चारण के साथ बाबा का कपाट खुला तो श्रद्धालु भक्ति में लीन हो गए। शिव की भक्ति में डूबे श्रद्धालुओं में गजब का उत्साह दिखा। केदारनाथ के कपाट खुले तो भोलेनाथ की नगरी का रंग देखते ही बन रहा था। हजारों भक्त बाबा केदारनाथ के दर्शन के लिए बाबा की नगरी में उमड़ने लगे हैं।
इतना दिव्य स्थान ये है कि जिस व्यक्ति के मन में शिव के प्रति कामना है उसको भगवान विभिन्न रूपों में बिल्कुल ही दर्शन दे देते हैं। अगर आप पापी भी हैं तो भी उस धाम में जाने के बाद वहाँ की जितनी भी एक ऑरा बनी हुई है, जो वहाँ की दिव्यता है, वो आपको प्रभावित करे बगैर नहीं रह सकती। आप उनका साक्षात अनुभव कर लेते हैं। ये वो स्थान है।
सबसे पहले डोली को मंदिर के अंदर प्रवेश कराया गया। मंत्रोच्चारण के बीच जलाभिषेक, रुद्राभिषेक समेत सभी धार्मिक अनुष्ठान संपन्न हुए। विधि विधान से पूजा अर्चना हुई। फिर Kedarnath Dham के कपाट आम दर्शनों के लिए खोल दिए गए।
परंपरा के अनुसार हमने कपाट छह बजकर बीस मिनट में खोल दिया गया है। सारा यहाँ तो आए हुए लोगों को अभी स्पर्श करके दर्शन तो होगा ही होगा, जो नहीं वो आ सके हैं वो दृश्य ये माध्यम से देख करके आपका जीवन कृतकृत्य हो।
भक्तों से फिर गुलजार हो उठी Kedarnath Dham की रौनक। फूलों की महक और भक्ति के रंगों से सजे केदारनाथ मंदिर में गूंजने लगा हर हर महादेव का जयकारा। भक्तों का सैलाब उमड़ने लगा। भोले के भक्त बम बम के जय घोष के साथ केदार घाटी में भक्ति में लीन दिखे। भगवान केदारनाथ के मंदिर को फूलों से सजाया गया। फूलों के साथ बेलपत्री, आम और पीपल के पत्तों की माला का भी उपयोग किया गया। भोले के भक्तों की आस्था और उनके विश्वास को शक्ति प्रभु के भक्ति से ही मिलती है। यही वजह है कि बाबा के भक्त बड़ी बेसब्री से कपाट खुलने का इंतजार करते हैं। बाबा के परंपरा के मुताबिक छह महीने तक उखीमठ के ओमकारेश्वर मंदिर में रहने के बाद भगवान शिव की पालकी केदारनाथ के लिए रवाना होती है। अब अगले छह महीने तक बाबा केदारनाथ में ही विराजेंगे।
वो छह महीने हम उखीमठ में रहते हैं, वहां पर सब व्यवस्था होता है उखीमठ में। लेकिन यहाँ मंदिर में वो ऐसा आख्यायिका है कि छह महीने मानवों से पूजा होती है, छह महीना देवताओं से पूजा होती है। यहाँ पर इस प्रकार का वो जब खुल जाता है तब अभी अभी पूजा किया जैसे बेल फूल फल वैसे ही रहते हैं, वो ले लेकर के हम सभी को बांटते हैं, प्रसाद के लिए स्वीकार करते हैं।
Uttarakhand की बर्फीली वादियों के बीच बसे हैं भगवान केदारनाथ, जहां आस्था युगों पुरानी है और भगवान शिव का मंदिर सदियों पुराना। केदारनाथ की महिमा ऐसी है कि इनके दर्शन के बिना तो भगवान बद्रीनाथ के दर्शनों का भी कोई लाभ नहीं।
Uttarakhand के चार धामों में से एक धाम केदारनाथ माना जाता है। यह हिमालय की केदार चोटी पर स्थित है। इस धाम में भगवान शिव का दिव्य ज्योतिर्लिंग विराजमान है। ये धाम अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। माना जाता है कि बिना केदारनाथ के दर्शन के बद्रीनाथ का दर्शन सफल नहीं होता। छह महीने बर्फ से ढक जाता है केदारनाथ मंदिर। इसी कारण छह महीने बंद रहते हैं भगवान केदारनाथ के कपाट। हर साल अक्षय तृतीया के बाद मंदिर के कपाट खोले जाते हैं।
केदारनाथ एक स्वयंभू शिवलिंग है, वो साक्षात भगवान शिव का अवतरण वाला रूप है। इसके बारे में कथा प्रचलित है कि जिस समय महाभारत युद्ध के बाद ये लोग पांडव जब प्रयाण की यात्रा पे चल पड़े, अपने बंधु बांधवों की हत्या से इतना मन अशांत हो गया था कि संन्यास की ओर या धर्म यात्रा, तीर्थ यात्रा की ओर जाने के लिए जब चल पड़े, तो जब जाते हुए मार्ग में भगवान शिव के दर्शन करने की अभिलाषा हुई तो इनके पाप होने के कारण से, या ये कहें कि अपने बंधु बांधवों की हत्या का दोष होने के कारण भगवान शिव ने इनको दर्शन नहीं दिए। और भगवान शिव वहां घूम रहे, एक जो गाय और बैलों का झुंड था उसमें एक बैल के स्वरूप में स्वरूप में प्रवेश कर गए। तो भगवान शिव जब धरती में समाने लगे तो उनकी पूंछ पकड़कर भीम ने उनको रोकने का प्रयास किया। तो भगवान जिस जगह धरती पे समाये, भगवान की पीठ का वो हिस्सा केदारनाथ जी कहलाता है।
Kedarnath Dham शिव के बारह ज्योतिर्लिंग में पांचवा स्थान रखता है और इस दिव्य और चमत्कारी स्थान का पुराणों और धर्म ग्रंथों में भी महत्व है। केदारनाथ मंदिर सिर्फ आस्था का प्रतीक नहीं है, बल्कि देश के सदियों पुराने इतिहास का साक्षी भी है। केदारनाथ तक पहुंचने की राह कठिन जरूर है, लेकिन श्रद्धा और भक्ति के आगे कठिन राह कुछ भी नहीं। माना जाता है कि शिव जी यहाँ भैंसे के रूप में प्रकट हुए थे। पांडवों के अथक परिश्रम से उन्हें यहाँ शिव जी का दर्शन हुआ और वे पाप मुक्त भी हुए। इसलिए यहाँ के शिवलिंग का स्वरूप भैंसे की पीठ के समान है। भगवान केदारनाथ के दर्शन से समस्त पापों का शमन हो जाता है और मोक्ष का मार्ग प्रशस्त होता है। आगे हम भगवान केदारनाथ की कुछ और महिमा का गुणगान करेंगे।
Kedarnath Dham भक्तों की आस्था का केंद्र है, क्योंकि यहाँ विराजमान है स्वयं देवाधिदेव महादेव। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंग में प्रमुख है केदारनाथ। तो चलिए आपको अब बताते हैं Kedarnath Dham की महिमा।
आज से भगवान केदारनाथ भक्तों को दर्शन देंगे और इसी के साथ हिमालय की गोद में बसे इस पावन धाम में भक्तों के पहुंचने का सिलसिला शुरू हो गया है। उखीमठ के ओंकारेश्वर मंदिर में छह महीने के शीतकालीन प्रवास के बाद भगवान केदारनाथ केदार धाम में पधार चुके हैं।
भगवान के लिए श्रेयांसी भव विघ्नानि, अच्छे काम में बाधाएं आते रहते हैं, वो स्वीकारते हुए सभी लोगों ने अंतरात्म की आवाज से, श्रद्धा भक्ति वजह से सब लोग इकट्ठे होकर के दर्शन ले रहे हैं। उनको भगवान कृपा करे।
शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में प्रमुख हैं बाबा केदारनाथ। गौरीकुंड से शुरू होने वाली केदारनाथ यात्रा में कोई पैदल तो कोई घोड़े पर, कोई पालकी पर तो कोई हेलीकॉप्टर से बाबा केदार के द्वार पहुंचता है। रास्ते में आपको खूबसूरत वादियां, पहाड़ और नदियां मिलेंगी। ये दृश्य इतना मनमोहक होता है कि इसे देखकर सारी थकान उतर जाती है। भगवान केदारनाथ की इस पावन भूमि की छटा भी निराली है। चारों तरफ बर्फ के पहाड़ और बीचों बीच स्थित हैं बाबा केदार का धाम। मंदिर के ठीक सामने नंदी जी विराजमान हैं। मंदिर में मुख्य भाग मंडप और गर्भगृह के चारों ओर प्रदक्षिणा पथ है। बाहर प्रांगण में नंदी बैल वाहन के रूप में विराजमान है। इस मंदिर की स्थापना आदि गुरु शंकराचार्य ने की थी। मंदिर के गर्भगृह में केदारनाथ का स्वयंभू ज्योतिर्लिंग है जो अनगढ़ पत्थर का है। इनकी पूजा उपासना और परिक्रमा भी की जाती है। केदारनाथ का वर्णन स्कंद पुराण और शिव पुराण दोनों में मिलता है। कहते हैं इस धाम का महत्व भगवान शंकर के कैलाश निवास के जितना है। शिव का यह धाम सभी भक्तों की आस्था का केंद्र है। यहाँ आने वाले हर भक्त की मनोकामना पूरी करते हैं शिव शंकर। तो आइए अब आपको भगवान केदारनाथ की पूजा से जुड़ी कुछ बातें बताते हैं। भगवान शंकर बैल की पीठ की आकृति पिंड के रूप में श्री केदारनाथ में पूजे जाते हैं। प्रातःकाल में शिव पिंड को प्राकृतिक रूप से स्नान कराया जाता है। इसके बाद शिव पिंड पर ही घी लेपन किया जाता है। फिर धूप दीप जलाकर आरती उतारी जाती है।
शाम के समय भगवान का श्रृंगार किया जाता है, उन्हें विविध प्रकार से सजाया जाता है। इस दौरान भक्तगण दूर से केवल प्रभु के दर्शन ही कर सकते हैं। Kedarnath Dham में आकर भक्त और भगवान के बीच की दूरी मिट जाती है। यहाँ हर तरफ भोले की भक्ति और उनकी शक्ति है, इसलिए ना तो कोई बाधा आपको परेशान कर पाती है और ना ही कोई विपदा आप पर आ सकती है। भगवान शंकर का ये पावन और दिव्य स्थान भक्तों की आस्था का केंद्र यूं ही नहीं है। शिव के इस धाम से जुड़ी है एक पौराणिक कहानी, वो हम आपको आगे बताएंगे। बने रहिए हमारे साथ।
दुनिया भर से हर साल लाखों की तादाद में आस्थावान Kedarnath Dham पहुंचते हैं। पुराणों में Kedarnath Dham की विशेष महिमा मिलती है। महाभारत युद्ध के बाद पांडवों ने भी बाबा केदारनाथ के दर्शन कर आशीर्वाद लिया था। तो चलिए अब आपको सुनाते हैं वो पौराणिक कथा जिसका संबंध है बाबा केदारनाथ से।
शिव जो हर रूप हर स्वरूप में ब्रह्मांड के कण कण में बसते हैं, उन्हीं आदि देव का एक कल्याणकारी रूप है बाबा केदारनाथ। Kedarnath Dham में विराजमान है स्वयं देवादिदेव महादेव, इसलिए यहाँ आने वाले हर भक्त की हर इच्छा पूरी हो जाती है। इस स्थान की महिमा का वर्णन पुराणों में भी मिलता है और केदारनाथ से जुड़ी एक पौराणिक कथा भी है। महाभारत के युद्ध में विजयी होने पर पांडव भातृ हत्या के पाप से मुक्ति पाना चाहते थे, इसलिए वे भगवान शंकर का आशीर्वाद पाना चाहते थे। लेकिन शिव जी उन लोगों से रुष्ट थे। प्रभु के दर्शन के लिए पांडव काशी गए, पर वे उन्हें वहां नहीं मिले। पांडव शिव को खोजते हुए हिमालय तक आ पहुंचे। भगवान शंकर पांडवों को दर्शन नहीं देना चाहते थे, इसलिए वे वहां से अंतर्ध्यान होकर केदार में जा बसे। पांडव भी लगन के पक्के थे, वे उनका पीछा करते करते केदार पहुंच गए। शिव जी ने तब तक बैल का रूप धारण कर लिया और वे अन्य पशुओं से जा मिले। पांडवों को संदेह हो गया था, इसलिए भीम ने अपना विशाल रूप धारण कर दो पहाड़ों पर पैर फैला दिया अन्य सब गाय बैल तो निकल गए, लेकिन शंकर जी रूपी बैल पैर के नीचे से जाने को तैयार नहीं हुए। भीम बलपूर्वक इस बैल पर झपटे, लेकिन बैल भूमि में अंतर्ध्यान होने लगा। तब भीम ने बैल की त्रिकोणात्मक पीठ का भाग पकड़ लिया। भगवान शंकर पांडवों की भक्ति दृढ़ संकल्प देखकर प्रसन्न हो गए और उन्हें दर्शन देकर पांडवों को पाप मुक्त कर दिया। उसी समय से भगवान शंकर बैल की पीठ की आकृति पिंड के रूप में श्री केदारनाथ में पूजे जाते हैं। केदारनाथ का महत्व पंच केदार यात्रा में भी विशेष है और उसका पुराणों में कुछ इस तरह से बताया गया है कि मानव कल्याण के लिए केदारनाथ को त्याग की भावना का भी एक रूप माना जाता है, क्योंकि यही वो स्थान है जहां आदि शंकराचार्य शरीर त्याग करके समाधि में गए और उन्होंने मोक्ष की प्राप्ति की। बाबा केदारनाथ की महिमा अपरंपार है। जो उनके दर्शनों का साक्षी बनता है वो धन्य हो जाता है।
तो Kedarnath Dham के कपाट खुल चुके हैं और अगर आप भी बाबा केदार के दर्शन करना चाहते हैं तो सही समय आ चुका है। इसी के साथ प्रार्थना और स्वीकार में इतना ही। दीजिए इजाजत, देखते रहिए जीएनटी।